Hello friends, welcome back to my channel. और ये देख सकते हैं प्रॉन है ये। तो आज हम Prawn curry बना रहे हैं south indian style में। तो इसके लिए जो है प्रॉन को धोकर साफ़ करके ले लिया है। तो इसे मैरिनेट करना है पहले। मैरिनेशन में आधा चम्मच नमक और आधा चल आधा चम्मच जो है हल्दी डालकर और इसको जो है मैरिनेट कर लेंगे जब तक कि जो हमारा मसाला हम तैयार करेंगे इसके लिए, तब तक हमें इसे मैरिनेट करके रख लेना है साइड में। तो देख सकते हैं। और इस Recipe को बनाने के लिए आप देख सकते हैं चार से पाँच प्याज चाहिए हमें, तीन हरी मिर्च ले लीजिएगा, तीन से चार जैसा अगर आपको खाना है। और यहाँ पे दो से तीन टमाटर लिए हैं मैंने। टमाटर को बिल्कुल ही बारीक काट लेना है, देख सकते हैं आप। और प्याज को भी बिल्कुल पतला पतला स्लाइस में कट करना है हमें, ये देख सकते हैं। और यहीं पे जो हरी मिर्च है उसको हमें दो टुकड़ों में वो कर लेना है। और यहीं पे जो पैन गर्म हो गया है तो इसमें हम ऐड करेंगे टू टेबल स्पून ऑयल यहाँ पर। और ये देख सकते हैं ज़्यादातर साउथ इंडियन खाना जो है कोकोनट ऑयल में बनता है, बट हम रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रहे हैं। अगर आपके पास कोकोनट ऑयल है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप नहीं खाते कोकोनट ऑयल तो आप स्किप कर सकते हैं उसे और रिफाइंड का इस्तेमाल कर लीजिएगा। प्याज को जो है तेल गर्म होने पर हमने कढ़ाई में ऐड कर दिया है। इसे हमें चलाते हुए और अच्छे से भून लेना है जब तक कि ये लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। देख सकते हैं हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो गया है। इसे थोड़ा सा और हमें पका लेना है हल्का सा जो है इसे, और हम इसका कलर चेंज होने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर जो है चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच जो है हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। घर का बना हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट है ये, तो इसे हम ऐड कर लेंगे इसी में ही। ये देख सकते हैं। और हमें अदरक लहसुन को तभी तक बस भून लेना है जब तक कि उसका कच्चापन दूर नहीं हो जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है आप कड़ी पत्ता ऐड कर सकते हैं जब आप प्याज डालते हैं उस टाइम पे, बट मेरे पास कड़ी पत्ता अवेलेबल नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। तब देख सकते हैं हल्का सा जो है हमारा अदरक लहसुन भुन चुका था, तो यहीं पे जो है आधी चम्मच हल्दी डाल दी है मैंने और इसे हम भून लेंगे। हल्दी को इस टाइम डालने से जो है हल्दी जो है बहुत अच्छा कलर आता है ग्रेवी में इसका, तो इसलिए आप हल्दी जो है इस टाइम पे डाल लीजिएगा। और हल्दी डालने के बाद ही हम यहाँ पर जो हमारे बारीक कटे हुए टमाटर थे उसे हम इसमें डाल देंगे और इसे हम जो है गलने तक और अच्छे से पका लेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप चाहे तो यहीं पर टमाटर टमाटर डालने के बाद ही नमक डाल सकते हैं। मैंने अभी नमक इसमें ऐड नहीं किया है। और अभी इसको आपको जो है हल्का सा इसको गलने देना है, चलाते हुए अच्छे से, और इसे गला लेंगे। इस Recipe में गाइस ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं होता है और ये डिलीशियस बनकर तैयार होती है ये Recipe. ये Recipe मैंने अपनी मम्मी से सीखी है। वो जो है साउथ इंडियन डिश बहुत अच्छा बनाती हैं। उन्होंने Kerala का क्यूजिन जो होता है वो सीखा हुआ है तो उन्हें आता है, तो उन्होंने ही मुझे ये Recipe बताई थी, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। जैसे ही ये जो टमाटर है हमारे ये हल्के से गल जाएंगे तो यहीं पर जो हमने हरी मिर्च ली थी उसे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। देख सकते हैं आप हमें जो है, और यहीं पर हमारी जो हरी वो जो हमारे प्रॉन थे जो हमने मैरिनेट करके रख लिए थे उसे भी हम इसे में ऐड कर लेंगे।
और अभी जो है हमें इसे अच्छे से मिलाते हुए चला लेना है। प्रॉन का अभी जो है प्रॉन पानी छोड़ेगा अपना, उसका जो भी मॉइस्चर है उसे रिलीज़ करेगा। तो हमें जो है उसके मॉइस्चर, जो मॉइस्चर छोड़ेगा वो पानी जो रिलीज़ होगा उसे हमें सुखा लेना है इसको अच्छे से भूनते हुए। और ये जो मसाले हैं इसी के साथ में हमें प्रॉन को भी अच्छे से भून लेना है फ्रेंड्स। इस Recipe को जो है बनाने के लिए मैंने जंबो prawns लिए हैं, देख सकते हैं आप छोटे भी ले सकते हैं। मार्केट में आप जाएंगे तो आपको डिफरेंट साइज़ के मिलेंगे, तो आप जो भी आपको साइज़ प्रेफर करते हैं आप वो ले सकते हैं। तो यहीं पर देख सकते हैं जो प्रॉन है वो अपना मॉइस्चर रिलीज़ करना शुरू कर दिया है, अपना पानी छोड़ने लगे हैं ये। तो इसका पानी जैसे ही छूटने लगेगा तो इसे हमें चलाते हुए और भून लेना है। यहाँ पे जो है फ्लेम मीडियम कर लीजिएगा और पानी इसका अच्छे से सुखा लीजिएगा। अगर आप इसके पानी को नहीं सुखाएंगे तो जो ये प्रॉन है इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, तो इसलिए इसका जो भी पानी अभी रिलीज़ होता है वो अच्छे से हमें सुखा लेना है, बिल्कुल ड्राई कर लेना है भूनते हुए बिल्कुल अच्छे से, जब तक कि जो ऑयल होता है वो रिलीज़ ना हो जाए, इसमें से मसालों से अलग ना हो जाए, तब तक हमें इसे अच्छे से भून लेना है। देख सकते हैं आप चलाते हुए इसको, और हमें अच्छे से चलाते हुए भून लेना है बिल्कुल। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो Recipe है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। ये साउथ Indian recipe है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। होप आप लोगों को भी ये अच्छी लगेगी, तो बनाइएगा ज़रूर। ये देख सकते हैं यहीं पर हमें जो है ये मैंने एक बॉल लिया है जिसमें कि मैं ये ऐड कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये जो पाउडर है ये Coconut Milk का पाउडर है। इसका जो Coconut Milk powder होता है इसको हमें जो है पेस्ट बना लेना है। अब क्योंकि ये साउथ इंडियन डिश है और इसमें Coconut Milk या फिर कोकोनट से रिलेटेड चीज़ ना डालें तो फिर ये साउथ इंडियन डिश नहीं रहेगी, तो इसलिए यहाँ पे ल्यूक वार्म पानी लेना है। हमने हल्का गुनगुना पानी गर्म करके ले लिया है और इसी में ऐड करते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देख सकते हैं आप, बिल्कुल पतला सा इसको कर लीजिएगा। यही जो Coconut Milk है यही इसमें टेस्ट देगा साउथ इंडियन डिश का। बाकी नहीं तो आप बिना Coconut Milk के भी यूज़ कर सकते हैं, पर वो साउथ इंडियन डिश नहीं रह जाएगी फिर। तो देख सकते हैं जैसे ही जो हमारा प्रॉन अच्छे से भुन चुका है तो हमें Coconut Milk को जो है पेस्ट बनाकर अच्छे से और उसमें ऐड कर देना है। और ये जो Coconut Milk है आपको साउथ इंडियन स्टोर पे मिल जाएगा। इसी में थोड़ा पानी भी हमें ऐड कर लेंगे, नहीं तो जो हमारी ग्रेवी है बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। Coconut Milk जो है वो पकने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, इसलिए थोड़ा सा पानी आप ज़्यादा ऐड कर लीजिएगा अगर आप ग्रेवी रखना चाहते हैं तो। ये देख सकते हैं इसे चलाते हुए हमें अच्छे से इसमें भून लेना है इसको। इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस मसाला प्रिपेयर कीजिए और जब प्रॉन पक जाए तो ये हमें Coconut Milk मिलाकर और इसे पका लेना है अच्छे से।
तो ये देख सकते हैं आप, और यहीं पर हमें जो है इसमें नमक डालना है स्वाद के अनुसार। मैंने टमाटर डालते समय नमक नहीं डाला था, आप चाहे तो उस टाइम पर डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला था, मैं अभी डाल रही हूँ। और आप चेक करके और इसमें अच्छे से नमक ऐड कर लीजिएगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, और इसे अच्छे से मिला लूँगी मैं। और इस डिश में जो है खट्टा भी हमें ऐड करना होता है, कुछ खट्टा इसमें डालना पड़ता है कि साउथ में लोग खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाते हैं तो वो लोग हर डिश में कुछ ना कुछ खटास डालते हैं। तो यहाँ पर खट्टे के लिए जो है मेरे पास इमली नहीं है, वो लोग इमली का इस्तेमाल करते हैं, बट मेरे पास इमली नहीं है। और यहाँ पर अगर आपके पास कच्चा आम है तो आप कच्चा आम काट के डाल सकते हैं। कच्चा आम भी अगर नहीं है तो आप एक नींबू का रस इसमें स्क्वीज़ करके डाल दीजिएगा। ये देखिए मैंने लिया है एक नींबू का रस और यहीं पे मैं इसे जो है एक नींबू लिया था उसको मैंने स्क्वीज़ कर दिया इसमें। नींबू को हमें लास्ट में जब बॉयल आ जाएगा तभी ऐड करना है, पहले नहीं ऐड करना है, लास्ट में हम इसे ऐड करेंगे। ये देख सकते हैं। और नींबू स्क्वीज़ करने के बाद हम इसे जो है चलाते हुए और भून लेंगे और हमारा जो ग्रेवी है वो लगभग तैयार हो चुकी है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, देख सकते हैं। इस रेसिपी को जो है Appam के साथ सर्व किया जाता है। Appam south Indian dish है, जैसे Dosa है उसी तरीके से होती है, पर उसका जो टेक्सचर होता है वो अलग होता है, उसका जो बैटर है वो भी डिफरेंट होता है। देखने में अगर आप देखोगे तो वो आपको Dosa के जैसे ही दिखेगा, बट वो Dosa नहीं है। तो कभी आपके साथ आपके साथ मैं वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी Appam की, तो वो बहुत ही ज़्यादा इसके साथ डिलीशियस लगती है और मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है।
होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much friends मेरी वीडियोस देखने के लिए।